Hello guys, we are back with another topic. तो आज का हमारा टॉपिक टाइम है। तो टाइम का डेफिनेशन हम लोग लिख सकते हैं, time is a moment और duration in which things occur. कुछ भी चीज़ होता है तो उसमें टाइम लगता है। टाइम बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे डे टू डे लाइफ के लिए। हर चीज़ का हिसाब हम लोग टाइम ही से कर सकते हैं। अगर आपको टाइम नहीं पता होता कि अभी सुबह के पाँच बज रहे हैं या छः बज रहे हैं तो आप स्कूल नहीं जा सकते हैं। कहने का मतलब है कि आपका हर चीज़ टाइम पर डिपेंड करता है। जैसे कि आप मान लीजिए आप पटना से दिल्ली जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे ट्रेन से, तो आपको पता होना चाहिए ना कि कितना घंटा लगेगा आपको यहाँ से वहाँ पहुँचने में, ताकि आगे का शेड्यूल आप प्लान कर सकें। तो टाइम हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करता है। और सिंपली आज के टाइम, मतलब आज के टाइम में देखिए यहाँ पर भी टाइम आ गया, तो आज के टाइम में हम लोग टाइम को मेज़र करते हैं वॉचेस से या क्लॉक के हेल्प से, ठीक है। लेकिन एंशियंट टाइम में टाइम को कैसे मेज़र किया जाता था, इस चीज़ पे हम लोग थोड़ा सा गौर करेंगे। तो सिंपली एंशियंट टाइम में कोई क्लॉक या वॉच वगैरह तो थी नहीं ताकि वहाँ लोग कर सकें टाइम मेज़र, तो इसलिए वो लोग सन डायल का यूज़ करते थे। तो पहला नंबर है सन डायल। सन डायल उन लोग को सन का शैडो बताता था कि कैसे कैसे सूरज उगेगा डूबेगा। तो उन लोग के पास एक इंस्ट्रूमेंट रहता था सन डायल, तो उससे सन का जो है शैडो आता था उस सन डायल में, जिससे वो लोग पता कर सकते थे कि रात होने वाली है, दोपहर है या शाम है। ओके, और सेकेंड हम लोग जानेंगे सैंड क्लॉक के बारे में। तो थंबनेल में तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा सैंड क्लॉक को। तो सैंड क्लॉक तो सिंपली हम लोग जानते ही कितना टाइम लगता है। तो सिंपली अगर सैंड क्लॉक में ऊपर वाले पार्ट से नीचे आने में एक घंटा का टाइम लिया, तो फिर उसको जब हम लोग उल्टा करके रखेंगे तो फिर एक घंटा का टाइम लिएगा। तो इस तरह से हम लोग टाइम सैंड क्लॉक से भी मेज़र कर सकते हैं। ओके, चलिए अब थर्ड नंबर पर आते हैं हम लोग। हमारा थर्ड नंबर है वाटर क्लॉक। अब ये कैसा है आपका? तो सिंपली वाटर क्लॉक में दो बकेट का यूज़ होता था एक के ऊपर एक रहती थी, है ना। इस बकेट को फुल भरा जाता था और इसमें एक डिप कर दिया जाता था जिससे पानी धीरे धीरे बहता रहता था। तो मान लीजिए कि उन लोग इस तरह करते थे कि यहाँ से इसमें पानी भरने में एक घंटा लगे, तो फिर से इस पानी को इसमें डाल देते थे, फिर एक घंटा लगा। तो इस तरह से सिंपल सैंड ही क्लॉक के तरह वाटर क्लॉक भी काम करता था इनका। और एंशियंट टाइम में मंथ को लोग क्या बोलते थे? मंथ हम लोग तो आज ना जाने कि महीना होता है, दिन होता है, साल होता है, दस साल होता है। तो उस टाइम नेक्स्ट फुल मून कहा जाता था, मंथ को कहा जाता था next full moon, sorry full moon month को। और नेक्स्ट सनराइज कहा जाता था डे को। नेक्स्ट फुल मून कहने का मतलब कि जब फुल मून से मून निकलता है तो आ, हाँ पंद्रह दिन में फुल मून हो जाता है, फिर धीरे धीरे घटता है, फिर धीरे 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 बढ़ता है। तो जब पंद्रह दिन में फुल मून होता है तो अगले पंद्रह दिन में फुल मून हुआ, तो पंद्रह पंद्रह तीस दिन हमारा एक महीना। तो उसी तरह वो लोग एंशियंट टाइम के लोग मंथ को मेज़र करते थे। और नेक्स्ट सनराइज़ को कि दूसरे दिन जब हम लोग का भी तो हम लोग बोल सकते हैं इजी वे में, क्योंकि हम लोग को नॉलेज उसके बारे में। तो उसी तरह जब नेक्स्ट डे सनराइज़ करता है तो वो लोग नेक्स्ट सनराइज़ बोलते थे। चलिए देखते हैं कुछ और। तो सनडाइल का डेफिनेशन है ये, a sundial measures time by the position of the shadow cast by the sun. तो आप लोग इसको लिख लीजिए नोट्स में अपने। ओके, चलिए आगे देखते हैं। तो अब हम लोग बात करेंगे यूनिट्स ऑफ टाइम की। तो फॉर्मूला तो हमें पता ही था टाइम का कि time equal to distance by speed. यहाँ से डिस्टेंस का मीटर, स्पीड का मीटर पर सेकेंड, यहाँ से metre into second पर metre, metre metre cancel out, तो यहाँ हमारा सेकेंड।
तो यहाँ से हमारा यूनिट ऑफ टाइम सेकेंड हो गया। फॉर्मूला से निकालना बहुत ज़रूरी होता है। आगे चल के जब बड़ा बड़ा हम लोग को यूनिट निकालना होगा, या आपको याद नहीं है फॉर्मूला, आपको याद है, याद है लेकिन ऐसा यूनिट याद नहीं है, तो सिंपली आप फॉर्मूला का जो ऐसा यूनिट होता है उसको पुट करके आप जो भी चीज़ का निकालना हो निकाल लेते हैं। जैसे हम लोग ने यहाँ टाइम का ऐसा यूनिट निकाला है। तो बस आज के लिए इतना ही। हमारा लास्ट टॉपिक अब बच गया है, वो है पेंडुलम का, तो उसे हम लोग अगले क्लास में करेंगे। तो अभी तो कोरोना का टाइम है, तो बस इतना ही कहेंगे, be at home, be safe, good bye.